हेलो स्टूडेंट्स अपना गुर्कुल यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे क्लास नाइन्थ का स्प्रिंट बेच स्प्रिंट बेच का जो मेजर फोकस हमारा रहने वाला है वो होगा एंटी एसे एक्जामिनेशन और आज के लेक्चर में हम क्या बेखने वाले हैं आज का लेक्चर हमारा होगा चैप्टर वन जिसका नाम है नंबर सिस्टम उसका एक ओवर्वी होगा कि हम इस चैप्टर में कौन-कौन से टोपिक्स पढ़ने वाले हैं इसके साथ ही इस चैप्टर में हम लोग इस लेक्चर में हम लोग ये भी डिसकस करेंगे कि किस तरीके से हमारे को आगे आने वाले लेक्चर को अच्छे से देखना है और उनका ज्यादा से ज्यादा बेनेफिट हम उठा सकते हैं और हमारे को कैसे हैं रिटन नोट्स बनाने हैं वो सारी चीजे भी हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं है तो चलिए सुरू करते हैं तो हमारा यह जो चेप्टर है वह हम कोसिस करेंगे कि 10 से 12 लेक्चर में खतम हो जाए हर एक लेक्चर की जो डूरेशन होगी टाइम डूरेशन वह ओल्मॉस्ट फॉर्टी टू फॉर्टी मिनट्स तू वन आवर तक होगी कुछ लेक्चर ऐसे भ कि इस के अलावा इस कोर्स के अंदार हम लोक हमारा जो मेजर फोकस है वह कि हम एंसिर्ट का जिस सलेबस स हुसको गवर अपकरे एंसिस के सलेबस को बेस लएक हम लोग आगे बढ़ेंगे था बंस करें नावर यसी आदिfu सभ्हार क आपकогों को प्रुइस्ट कर यानिермहाला कि इस chapter में एक्चल में हमें पढ़ना क्या है लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले में मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चेनल सब्सक्राइब नह को होगा इंट्रोड़क्शन ऑफ नंबर्स एनि हमारे को नंबर्स के बारे में डिटेलिंग में पढ़ना है कि नंबर्स क्या होते हैं कहां से ओरिजिनेट हुआ है एक कहां से चीजे में लिखी है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं जब हम चेप्टर स्टार्ट करतें नंबर्स की बुक का तो स्टार्टिंग में इंट्रोड़क्शन नाम का कुछ बहुत सारी डिटेलिंग दी हुई होती है एक तरीके से थियोरी दी होती है जादा तर इस्टुडेंट जादा तर क्या मेरा मानना है कि 95-99% स्टुडेंट उस थियोरी को नहीं पढ़ते जो ट किया था सबसे पहले कहां से आई लोगों ने कैसे इसको यहां आज जहां हम चीजे पढ़ते हैं जो चीजे हम पढ़ते हैं क्या सुरू में भी ऐसी थी सुरू से लेके आज तक जो पूरी एक जड़नी है वो जो हमारे इंट्रोड़क्शन वाले पेरग्राफ होता है थियो आप लोगों को ज्यादा तर जगे पर नहीं पढ़ाए जाते हैं तो सबते पहले हम इंट्रोड़क्शन आप नंबर्स पढ़ेंगे कि नंबर्स आये कहां से हैं डिजिट्स क्या होता है नंबर्स क्या होता है प्लेस वेल्यू क्या होता है एक्स वेल्यू क्या होता है एक् देखेंगे इसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे नेच्रल नंबर्स प्रेजेंट किया जाते हैं वह कैसे किया जाएगा वह हम इस लेक्चर में देखेंगे फिर नेच्रल नंबर्स को यह अलग-अलग केटेगरी में डिवाइड कर दिया है जैसे कि प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं, को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, आपको टेंशन नहने की जरुवत नहीं है, यह सारी चीजे में अच्छे से आप लोगों को समझा समझा के इनके पर क्योस्तन्स करवा करवा के पढ़ाने वालों, इ जैसे कि natural numbers को represent करने के लिए हमने लाइन बढ़ाई थी वैसे ही whole numbers को represent कैसे किया जाता है number line पे फिर हम पढ़ेंगे integers integers क्या होते है 0, 1, 2, 3, 4, 5 यह तो होंगे ही साथ में negative numbers भी इंक्लूड कर लिए जाते हैं जैसे minus 1, minus 2, minus 3 I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आरी हो कि अगर समझ में नहीं आरी है तो भी कोई बात नहीं हम लोग जैसे-जैसे topics को पढ़ेंगे तो हम पूरा detailing में इन चीजों को अच्छे से वहाँ पर discuss करेंगे फिर integers के भी 4-5 types होते हैं उनको पढ़ेंगे जोसे positive integers क्या होते है negative integers, old integers, even integers, non-positive, non-negative यह चोटे-चोटे terms है जो आप लोगों को क्या होगा कई बार जब आप लोग आगे की classes में जाओगे तो वहाँ पर आप लोगों को बीच में कहीं पर लिखा हुआ मिल जाएगा तो फिर confused हो जाओगे कि पता नहीं कहां पढ़ा था और क्या था इसके बारे में इसलिए के अंदर स्टार्टिंग का जो सबसे में टोपिक है जो दियावा है इस चेप्टर में वह हमारा रेस्टनल नंबर क्या होता है रेस्टनल नंबर से पहले हम लोग थोड़ा सा इंट्रोड़क्शन के बारे में पढ़ेंगे फ्रेक्शन भी आप लोग 6,7,5th क्लास में पढ कोन से नहीं होते हैं फिर हम लोग यहां तक आने के बाद में हम कोशिज करेंगे कि हमारी जो एक्सराइज है 1.1 वो सोल कर ले इसके इंदर मैं कोशिज करूंगा कि एंट्री एक्जंपलर के भी क्योंस आप लोगों को साथ में करवा दू और आडी सर्मा के भी कुछ क्योंस इसमें इंक्लूड कर लोग इसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे एक्विलेंट रेस्टनल नंबर्स क्या होते हैं फिर पढ इसके बाद में है कि जैसे हम लोगों ने ने नेचल नंबर सोल नंबर सिंटीजड को क्या किया था नंबर लाइन पे रिपरजेंट किया था तो उसका result या तो whole number आ सकता है पूरा-पूरा divide हो जाए या फिर decimal में आता है decimal में भी दो तरीके का number आ सकता है या तो decimal के कुछ digits के बाद में वो number stop हो जाए रुक जाए जैसे 1.25 यानि 255 पे जाके क्या होगा इस टोप हो गया तो उस वाले decimal को हम पढ़ेंगे टर्मिनेटिंग decimals क्या होता है non terminating non terminating में क्या होगा कि number रुकेगा निए stop नी ओगा चलता रहे चलता रहे चलता रहे जैसे 1.3333 चलता रहे रहा तो यह कैसे पढ़ेंगे, यह वाला टोपिक हम देखने वाले हैं, उसके बाद में हम लोग इसी में देखेंगे, कि जो decimals होते हैं, उन numbers को P by Q की form में कैसे convert करते हैं, फिर उसके उपर questions करेंगे, अगर आप लोगों कोई प्रोब्लम हो रहे हैं, पता नहीं क्या बोल रहा है तो कोई प्रोब्लम नहीं है, हम लोग जैसे-जैसे एक-एक टोपिक को पढ़ेंगे, आप लोगों की सारे डाउट्स के लिए होते रहेंगे, एक ओवर्वीव में इसलिए भी आप लोगों को पहले से पता रहे हैं, कि हमें कौनगों से टोपिक एक्चल में पढ़ने हैं, जिसमें आप लोगों को क्या करना है, जितने भी टोपिक हमारे को पढ़ने हैं, वो इसमें लिख लो, फिर उसके बाद में क्या करना है, कि जैसे-जैसे हम आगे पढ़ेंगे तो उस पे टिक लगाते जाओ कि ये टोपिक हमारा हो गया, ये टोपिक हो गया हमारा, जब जो और एक वार सबब करने के बाद में क्या करना हुआ विर जब देखोंगे आप क्या करों की उवार्वी के अंदरो अंदर टिक करते हैं यह वाला टोपिक मेतना है और कसी किमें थापकी मेरा किले है तो पे mar χ 500 उसको आप सकते ही फिर हम पढ़ेंगे रेस्टल नमबर हमारा कि खतम होनी के बाद में इरस्पन नंबर किया जाते हैं, अभी नंबर नंबर को होके किसे इरेस्टल नंबर किया जाते हैं इसके साथ ही तो फिसंपन नंपर पर क्या कीन corridor करेंगे इनके उपर questions और किस टाइब के पूछे जा सकते हैं और फिर last में हमारा जो topic होगा वो होगा एक last नहीं है अभी है इस slide में हम लोग देखेंगे कि real numbers क्या होते हैं, real number line क्या होती है इसके साथ यह और भी बहुत सारी topic अभी इस chapter में बचे हुए हैं जो हम next slide पे देखते हैं, तो आप इसको एक बार note कर लीजिए, फिर हम लोग next slide पे चलते हैं इस chapter में कुछ और topics भी दिये हैं तो एक बार हम उनको भी देख लेते हैं तो अगला next topic होगा हमारा वो होगा existence of square root of a positive real number इसको अभी छोड़ दो जब हम करेंगे तभी आप लोगों को समझ में आएगा क्या मतलब actual में square root आप लोगों ने पढ़ा होगा last class में, square root नाम से पुरा chapter था class 8 के अंदर उसके बाद में क्या करेंगे जैसे अभी हम लोगों ने क्या किया था, natural numbers, whole numbers, restal numbers जिन सब को क्या किया था, number line पर represent किया था, similarly, real numbers को number line पर कैसे represent किया जाता है उसके हम कुछ questions करके देखेंगे, फिर real number पर कुछ operations करेंगे, उसमें जो हमारा सबसे important topic होगा वो होगा rationalization, तो rationalization से सबसे अच्छे questions बनाए जा सकते हैं, इसलिए मैंने आप लिख भी दिया है इसके अलावा फिर आप हम लोगों को होगा जो अगला चेप्टर होगा, अगला topic होगा, exponents of real numbers, यह भी आप लोगों ने powers and exponents के नाम से 7th और 8th किलास में पढ़ लिया होगा, तो उसी से related है, यहां पर कुछ questions का level increase हो जाएगा, ठीक है, इसके कुछ лож होते हैं, इसके उपर questions करेंगे, फिर है rational exponents of a real number, यह थोड़ा सा नाया topic है, क्योंकि अभी तक आप लोग जो भी exponents पढ़ रहे थे, वो क्या होते थे, whole number या फिर integer होते थे, whole number या फिर integer होते थे, यानि कि decimal वगेरा में इन में होते थे, fraction में होते थे, लेकिन अब क्या होगा rational exponent, यानि कि P by उसक किसी भी number है, जैसे a है, तो इसका exponent क्या हो सकता है, p by q type का हो सकता है, for example, यह हो सकता है, 2 की power, 2 by 3, तो इनको कैसे solve किया जाता है, इनके साथ कैसे deal किया जाता है, यह होगा, इसके कुछ लोज है, वो पढ़ेंगे हम लोग, फिर इसके वोपर questions करेंगे, और last में हम लोग क् NCRT के exercises है, उनको solve करेंगे, आप लोगों को हर lecture के बाद में, या एक या दो lecture के बाद में, एक DPP प्रवाइड करवा दी जाएगी, उस DPP के solutions को भी हम देखेंगे, DPP मतलब daily practice problems, इसके अलावा, RD Sarma के solutions भी हम लोग इनी, इसी सीरीज के through, courses करने की, मतलब solve करने की courses करेंगे, तो I hope आप लोगों को एक chapter का overview मिल गया होगा, इसके साब से आप अपने एक नई copy बना लीजिए, जिसके अंदर केवल हमारे को mathematics का काम करना है, और other subject उसमें include नहीं करनी है, और other places से अगर आप लोग पढ़ रहे हो तो वो भी note नहीं करना है, केवल एक साब सुतरी copy बना ल लोग टाइम तक याद रहती है, तो और इसके साथ ही, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए, तब तक के लिए, थेंक्य परोगों.